सेरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में बहुत जल्द कार्तिक और नाइरा अपने घर वालों को गुड न्यूज देते नजर आएंगे नाइरा पूरे परिवार को बताएगी कि वो प्रेगनेंट है और बहुत जल्द कार्तिक और नाइरा फिर से मम्मी पापा बनने वाले हैं और कार्तिक के दिल में कहीं ना कहीं एक असमंजस है किस बात कि एसमंजस है ये फिल्हाल सामने नहीं आया जब नाइरा ने ये खुशखबरी पूरे परिवार को सुनाई तो सवाए कार्तिक के हर एक शक्स खुश था लेकिन कार्तिक के दिल में कुछ अलगी चल रहा है इस खबर को सुनकर कहीं न कहीं कार्तिक खुश नहीं है आखिर क्यों? क्या है वज़ा कार्तिक के खुश ना होने की? ये अपने आप में है एक बड़ा सवाल तो वहीं अगर हम इस बात को शो के नए प्रोमो से कनेक्ट करके देखें तो काफी सवाल खड़े होते हैं क्योंकि नाइरा की प्रेगनिंसी में कार्तिक उसे छोड़ कर चला जाएगा कहीं अचानक से गायब हो जाएगा तो कहीं कार्तिक का गायब हो जाना पहले से प्री प्लान तो नहीं था कहीं कार्तिक पहले से ही ये बात तो नहीं जानता था कि उसे एक ना एक दिन नाइरा से अलग होना पड़ेगा इसी के साथ शो को लेकर एक और लेटेस्ट अपडेट सामने आई है जो कहानी में और भी confusion और mystery पैदा करती है इस सिर इंटरस्टिंग ट्रैक को देखने के लिए हम और आप बहुत ही बेसबर रहने वाले हैं क्योंकि खबर है लीप की जी हाँ खबर आ रही है कि शो में 9 महिने का लीप आएगा और इस लीप के बाद सब कुछ बदल जाएगा कार्तिक की तलाश में रहेगी नायरा लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद भी कार्तिक अब नायरा को नहीं मिलने वाला और इस लीप के बाद वो अपने बच्चों को अपने परिवार के साथ हकेली पालती पोस्ती नजर आएगी तो नो महिने का लीप स्पेशल ये एपिसोड कैसा होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा लेकिन तब तक के लिए कार्तिक और नायरा की इस कहानी को देखना होगा बहुत इंट्रस्टिंग